आज हम सभी देखेंगे Catch basin. Catch basin क्या होता है, इसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है। जो Catch basin हमारा है, जो हमारा सीवर होता है, सीवर उपांग या कह सकते हैं कि सीवर साज सामान के अंतर्गत हमारा यह Catch basin भी आता है। एक हमारा Catch basin है, दूसरा हमारा होता है वॉश बेसिन और एक हमारा होता है सिंक। जो हमारा सिंक होता है यह रसोई घरों में बनाया जाता है बर्तन को धुलने के लिए, जहाँ पे गर्म और ठंडे पानी की व्यवस्था होती है। जो हमारा वॉश बेसिन होता है, यह वॉश बेसिन भवनों के अंदर लगाया जाता है। बरामदा वहाँ बरामदे में लगाया जा सकता है, कह सकते हैं कि शौचालय में भी लगाया जा सकता है, या किसी कमरे के साथ गैलरी में कहीं पे भी भवन के अंदर लगाया जा सकता है। जो वॉश बेसिन हमारा है और सिंक है, ये दोनों भवनों के अंदर लगाया जाता है, जबकि Catch basin यह हमारा भवन के बाहर लगाया जाता है। यह सड़कों के साथ बनाया जाता है और यह दोनों हमारा भवनों के साथ बनाया जाता है। जो हमारा वॉश बेसिन होता है, वॉश बेसिन यह हाथों को धुलने के लिए भवनों के अंदर लगाया जाता है। सिंक जो हमारा होता है बर्तन को धुलने के लिए किचन के अंदर लगाया जाता है। जो हमारा Catch basin होता है, यह Catch basin हमारा सड़कों के साथ-साथ कुछ दूरी पे लगाए जाते हैं। अब Catch basin लगाया जो जाता है, कह सकते हैं जब वर्षा होती है तो वर्षा होने से जो हमारी सड़कें होती हैं, जैसे कि यहाँ पे सड़क दिखाया गया है, तो इस सड़क पे कह सकते हैं रेत की मात्रा होगी, ग्रिट होगा, सिल्ट होगा, बालू के कण होंगे, ये सारे इसके सड़क के सतह पे उपस्थित होते हैं। जब वर्षा होती है तो वर्षा के कारण क्या होता है कि ये रेत, ग्रिट, सिल्ट ये बहुत छोटे-छोटे कण होते हैं, वर्षा जल के साथ मिल करके ये हमारे सीवर लाइन में जाते हैं और सीवर लाइन को अवरुद्ध कर सकते हैं। तो यह सीवर लाइन में जाने से रोकने के लिए एक Catch basin बना लिया जाता है।
Catch basin जैसे कि यहाँ चित्र में दिखाया गया है, तो यह हमारा एक Catch basin ही है। जब यहाँ जो सड़क दिखाया गया है, जब वर्षा होगी तो वर्षा के कारण इसमें जो रेत, ग्रिट, सिल्ट या कुछ तैरने वाले पदार्थ जब इसके अंदर आ जाएंगे, इस कक्ष में आ जाएंगे, तो वो यहाँ तली पे एकत्रित होंगे। जैसे कि सिल्ट, ग्रिट एंड कुछ तैरने वाले पदार्थ के बारे में यहाँ दिखाया गया है। जब यहाँ पे इसके अंदर आते हैं तो यहाँ पे एक जाली लगाई जाती है। क्षैतिज द्वार, जो प्रवेश द्वार पढ़े हैं, यह प्रवेश द्वार दो प्रकार के बनाए जाते हैं, क्षैतिज द्वार, एक ऊर्ध्वाधर द्वार। तो ये हमारा क्षैतिज द्वार है और इस पे क्या किया जाएगा कि इस प्रकार से जाली लगाई गई होगी। जब वर्षा का जल यहाँ आएगा तो इस जाली पे तैरने वाले पदार्थ रुक जाएंगे, लेकिन जिनकी साइज बहुत छोटी होगी, कम माप के होंगे, वह इस जाली को पार करके या क्रॉस करके नीचे कक्ष में आकर के एकत्रित होंगे और ये तली पर आकर के बैठ जाएंगे, क्योंकि इनका जो घनत्व होगा जल के घनत्व से अधिक होगा, जिसके कारण ये नीचे तली पर बैठ जाएंगे। जब ये तली पे बैठ जाएंगे तो यहाँ से जो हमारा सीवर लाइन इस रोड के नीचे होगा उसी के साथ एक पाइप से ला करके जोड़ दिया जाएगा। लेकिन जो पाइप यहाँ पे लगाया जाएगा यह कुछ ट्रेप आकार का लगाया जाएगा। ट्रेप यानी कह सकते हैं जो पाइप लगाई जाएगी उसमें कुछ पानी या तो रोका जाएगा या फिर जैसे कि व्यवस्था यहाँ दिखाया गया है, ना तो जल के तल से पानी को लिया जाएगा और ना ही जल के तली से पानी को लिया जाएगा। इन दोनों तलों के मध्य से पानी को बाहर निकालने के लिए व्यवस्था बनाई जाएगी, जिससे कि तैरने वाले पदार्थ कुछ हों तो वह भी सीवर में ना जाने पाएँ, या इसके तली पर बैठने वाले जो पदार्थ हों वह भी हमारा सीवर के अंदर ना जाने पाएँ। क्योंकि अगर ये दोनों सीवर के अंदर प्रवेश करते हैं तो सीवर के तली पर यही इकट्ठा होकर के सीवर को अवरुद्ध कर सकते हैं। लेकिन जो ये हमारा Catch basin बनाया जाता है, यह Catch basin जब हमारा संयुक्त प्रणाली, संयुक्त प्रणाली अपनाई जाती है तभी बनाया जाता है। सीवरेज सिस्टम के अंतर्गत ये हमारा आता है। एक हमारा होता है पृथक प्रणाली, पृथक प्रणाली, दूसरा हमारा संयुक्त प्रणाली है और तीसरा हमारा जो है वह आंशिक पृथक प्रणाली है। पृथक प्रणाली में वर्षा का जल और कह सकते हैं कि घरों से निकलने वाला घरेलू सीवेज, घरेलू सीवेज, इन दोनों को अलग-अलग पाइपों के द्वारा ले जाया जाता है। यानी जब हमारा पृथक प्रणाली होगा तो वर्षा जल अलग और घरेलू सीवेज अलग पाइपों के द्वारा शहर से या क्षेत्र से बाहर ले जाया जाएगा। संयुक्त प्रणाली में यानी वर्षा का जल और घरेलू सीवेज ये दोनों एक ही पाइप के द्वारा शहर से बाहर ले जाया जाता है। आंशिक पृथक प्रणाली में क्या होता है कि जो घरेलू सीवेज होता है और वर्षा का कुछ जल, यह कह सकते हैं कि जो भवनों के क्षेत्र के अंदर होता है, भवनों जैसे कह सकते हैं कि भवन के लिए बाउंड्री वाल बाहर से बाहर बनाई गई, अब वर्षा का जो जल छतों पे आएगा, बरामदे में आएगा, उन्हीं को सिर्फ सीवर लाइन के साथ जोड़ा जाएगा और जो भवन के क्षेत्र से बाहर का वर्षा जल होगा वह सीवर लाइन में नहीं जाने दिया जाएगा। तो वह हमारा आंशिक पृथक प्रणाली है। तो जो हमारा Catch basin बनाया जाता है वह सिर्फ और सिर्फ संयुक्त प्रणाली के लिए ही बनाया जाता है। यह हमारा चिनाई करके कंक्रीट का या फिर कह सकते हैं कि ईंट चिनाई का बनाया जाता है और यह जलरोधी कक्ष बनाया जाता है। लेकिन इसकी जो आधार तैयार की जाती है यह आधार सादा कंक्रीट का ही बनाया जाएगा, लेकिन वह भी हमारा जलरोधी होगा। यहाँ पे प्रवेश द्वार दिखाया गया है, क्षैतिज प्रवेश द्वार है और यहाँ पे एक तारों की जाली इस प्रकार से लगाई गई होगी जिससे कि तैरने वाले इसके सतह पे रुक जाएं, जो भी तैरने वाले पदार्थ हों, और जो ऐसे पदार्थ हों जो जाली को पार करके आते हों वो यहाँ नीचे तली पर एकत्रित हो जाएं। तो ये हमारा Catch basin होता है। और यह बनाया कहाँ जाता है? सड़कों के साथ साथ कुछ दूरी पे बना लिए जाते हैं। अब हम बात करते हैं जो हमारा अगला है ट्रेप। तो जो हमारा ट्रेप होता है, ट्रेप हमारा कांचित शैल भांड जो पदार्थ होते हैं उनके बनाए जाते हैं। यह जो ट्रेप बनाया जाता है यह ट्रेप भवन के अंदर, भवन के बाहर आवश्यकता अनुसार कहीं पे भी लगाए जाते हैं। जो ट्रेप लगाने का मुख्य उद्देश्य होता है जो सीवेज में ठोस कण हों वो ठोस कण इससे बाहर ना जाने पाए। दूसरा, जो सीवर लाइन के अंदर गैसें उत्पन्न होती हैं, विस्फोटक गैसें उत्पन्न होती हैं या किसी भी प्रकार की यदि गैस सीवर के अंदर होता है तो वह भवन में आने से रोकने के लिए बनाया जाता है। अब ये जो हमारे ट्रेप होते हैं आकार के आधार पे और उपयोग के आधार पे कई प्रकार के बनाए जाते हैं। आवश्यकता अनुसार इसमें जिसकी आवश्यकता होती है उसका प्रयोग कर लिया जाता है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि आकार के आधार पर कौन-कौन से प्रकार के ट्रेप होते हैं। तो आकार के आधार पर यदि बात किया जाए तो पी ट्रेप, क्यू ट्रेप और एस ट्रेप होगा, जैसे कि यहाँ चित्र में दिखाया गया है। यह भवनों के अंदर प्रयोग किया जाता है। वहीं अगर बात किया जाए तो ये एक ट्रेप दिखाया गया है जिसको कहा जाता है gully trap, लेकिन यह ट्रेप हमारा उपयोग के आधार पे है। अगर इसी को फर्शी ट्रेप या floor trap बनाना हो तो जो यहाँ पे एक प्रवेश द्वार होता है, इसी प्रवेश द्वार को हटा दिया जाए। जैसे कि ये अगर इस प्रकार से प्रयोग किया जा रहा है तो यह हमारा gully trap होगा, लेकिन जो यहाँ पे एक पाइप ये वाली दिखाई गई है, इस पाइप को हटा दिया जाए तो जो यह ट्रेप हमारा बनेगा वह हमारा floor trap हो जाएगा। वहीं पे जो हमारा gully trap होता है, यहाँ से क्या होता है कि जैसे अगर भवन यहाँ पे दिखाया गया है तो ये अगर किचन हो गया, ये हमारा एक रूम हो गया और यहाँ पे बना दिया गया निरीक्षण कक्ष। तो यहाँ से क्या किया जाएगा कि इस यहाँ से निकलने वाले गंदे जल को यहाँ तक लाया जाएगा। यहाँ पे लगा देंगे एक ट्रेप जो हमारा floor trap होगा, लेकिन यहाँ पे जो ट्रेप लगाएंगे वह लगाएंगे gully trap. gully trap क्यों लगाया गया? क्योंकि जो हमारा gully trap होता है उसमें यहाँ से एक दूसरे द्वार भी होता है, यानी जो किचन का जल होगा ला करके एक पाइप इसी के साथ जोड़ दिया जाएगा। और ये हमारा है इंटरसेप्टिंग या अंतःरोधी ट्रेप कह सकते हैं, जिसको मास्टर ट्रेप भी कहा जाता है। यह भवनों के बाहर लगाया जाता है, यानी भवन से किसी भी प्रकार के गंदे जल निकलते हैं, सभी ट्रेपों से पाइपों के द्वारा होते हुए लास्ट में ये यहाँ पे हमारे अंतःरोधी ट्रेप के साथ मिक्स होकर के फिर यहाँ से ये बाहर निकलता है। तो ये हमारे ट्रेप हो गए। ट्रेप कह सकते हैं कि एक पाइप का टुकड़ा होता है, लेकिन वह सीधा ना होकर के मोड़ करके बनाया जा सकता है। जैसे एक अगर इस प्रकार से है तो यह हमारा पाइप हो गया। अगर इसमें यहाँ से जल की कुछ मात्रा डाली जाए तो सारा का सारा जल यहाँ से बाहर निकल जाएगा। लेकिन अब जब ट्रेप बनाया गया तो इसी पाइप को सीधा ना रख करके मोड़ दिया गया। जैसे कहा जाए कि इस प्रकार से बनाया जाए तो यह भी हमारा एक पाइप ही था, लेकिन किया क्या गया कि मोड़ दिया गया। अब यहाँ से यदि जल की मात्रा इसमें प्रवेश कराई जाती है तो एक तल तक कह सकते हैं कि यहाँ तक इसमें जल की मात्रा हमेशा स्थिर रहेगा। तो यही अगर जल की मात्रा इसमें स्थिर रह जाता है तो यही हमारा ट्रेप का कार्य करता है। और यहाँ पे जितनी गहराई तक, जैसे यहाँ से और यहाँ तक जल की मात्रा एकत्रित हो रही है, तो इसको कहा जाता है जल सील, वाटर सील। तो ये हमारा ट्रेप के बारे में है। अब हम देखते हैं साइफन, या कह सकते हैं उल्टा साइफन। तब जब हम सीवर लाइन को किसी क्षेत्र में बिछाते हैं या उसका लेआउट किया जाता है तो बीच-बीच में कहीं पे जो हमारा सीवर लाइन होता है उसके तल को ऊंचा नीचा करना पड़ता है। जैसे कह सकते हैं किसी स्थान पे रेलवे लाइन आ जाए या पटरी बिछाई गई हो, कोई नदी आ जाती है या कोई नाला आ जाता है, तो ऐसे में क्या होगा कि जो हमारा सीवर लाइन होगा उसके तल को कुछ नीचा करना पड़ेगा। तो अगर वहाँ पे नीचा किया जाता है तो वह हमारा उल्टा साइफन हो जाता है, क्योंकि यह नीचा करने से जो द्रव्यीय ढाल रेखा होती है, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन होती है, यह एक सीध पे ना होकर के उससे कुछ नीचे हो जाती है। तो ऐसे में क्या होता है कि जब उसका तल द्रव्यीय ढाल रेखा से नीचे हो जाता है, जैसे कहा जाए कि एक द्रव्यीय ढाल रेखा है, यहाँ पे पाइप को इस प्रकार से बिछाया गया, ये द्रव्यीय ढाल रेखा हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन, और ये हमारा हो गया पाइप। अब यहाँ पे अगर जल की कुछ मात्रा डालते हैं तो जब सीवर होता है तो ये पूरा पूरा भर करके नहीं बहता, ऊपर कुछ स्थान खाली छोड़ दिया जाता है। लेकिन अगर कहा जाए कि यहाँ पे कोई नदी यहाँ पे आ जाए, आ गई, तो यहाँ पे सीवर लाइन को इस द्रव्यीय ढाल रेखा पर नहीं बिछाया जा सकता। तो ऐसे में इस द्रव्यीय ढाल रेखा को यहाँ से ऐसे लाया जाएगा। तो यहाँ पे अगर इस पाइप को हम कुछ नीचा करेंगे इस प्रकार से, तो ये जो पाइप यहाँ पे डाली जाएगी सीवर लाइन के लिए, इस पाइप में पानी हमेशा भरा रहेगा और यह पाइप भर करके सीवेज प्रवाहित तो होगा। तो यहीं पे हमारा साइफन का कार्य होता है। अब अगर बात किया जाए तो यहाँ पे दोनों सिरों पे क्या किया जाता है, कुछ मैन होल बना दिए जाते हैं। ये जो मैन होल बनाए जाते हैं ये सीवर की साफ़ सफाई के लिए, क्योंकि अगर इस दौरान यहाँ पे जब सीवेज प्रवाहित होता है तो यहाँ पे इसका सिरा कुछ नीचा होने के कारण यहाँ पे कुछ निलंबित कण आकर के एकत्रित होने लगते हैं और यहाँ पे भी होने लगते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो पाइपलाइन को नीचा करके आगे बढ़ाया गया है वह अवरुद्ध हो सकता है। तो अवरुद्ध होने से रोकने के लिए या कह सकते हैं इस पाइपलाइन की साफ सफाई के लिए यहाँ पे मैनहोल बना दिए जाते हैं। और जो इसके नीचे ये पाइपलाइन बिछाई जाती है, कम से कम दो पाइप तो बिछाए ही बिछाए जाएंगे। यानी जब सीवर लाइन आएगा तो वहाँ से दो के स्थान पे, एक के स्थान पे दो तीन पाइपें कर दी जाएंगी, जिससे कि आवश्यकता के अनुसार वहाँ पे क्या किया जाए कि सीवर लाइन की मात्रा अधिक होने पर जब साफ सफाई की आवश्यकता पड़े, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है कि यहाँ से इनलेट हो रहा है, यानी एक सीवर लाइन आई और यहाँ पे आउटलेट हुआ। अब यहाँ पे क्या किया गया कि यह सीवर लाइन दो भागों में डिवाइड कर दिया गया, एक यहाँ से होकर के आके मिला और एक यहाँ से होकर के आकर के यहाँ पे मिल रही है और बीच में गैप कर दिया गया। अब जब यहाँ पे हमको साफ सफाई की आवश्यकता पड़ती है तो एक सीवर में प्रवाह को बंद कर दिया जाएगा और यहाँ से सीवेज होता हुआ इस पाइप से होता हुआ आउटलेट में नहीं यहाँ से होता हुआ बाहर निकल जाएगा। उस समय इस वाले कक्ष की या पाइपलाइन की हम सफाई कर लेते हैं और जब सीवेज हमारा यहाँ से होकर के जाएगा तो हम उस समय ऊपर वाले पाइपलाइन की सफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे उल्टा साइफन यह हमको दिखाया गया है प्लान इसका, और यहाँ पे inverted syphon का सेक्शन दिखाया गया है। अब यहाँ पे देख रहे हैं तो एक रेलवे लाइन दिखाई गई जिससे कि जीएल से कुछ नीचे पे बनाई गई, जहाँ पे क्या हुआ कि द्रव्य ढाल रेखा यहाँ से होकर के जा रही थी। अब यदि पाइपलाइन बिछाया जाता तो ये यहाँ तक आता, तो ये जो पटरी बिछाई गई है ये यहाँ पे ऊपर उठाना पड़ता या उसके ढाल को परिवर्तित करना पड़ता। तो चूंकि यह पहले से बिछाया गया था और सीवर लाइन बाद में डाली गई, तो यहाँ पे इसके तल को कुछ नीचा कर लिया गया और यहाँ पे इस प्रकार से बनाए जाएंगे। जब रेलवे वगैरह आ रही है तो वहाँ पे वाइब्रेशन होगा, तो वाइब्रेशन होने से या कंपन होने से भी यहाँ पे इस प्रकार से पाइपलाइन को बिछाया जाएगा कि वह प्रभावित ना होने पाए। अब हम बात करते हैं धावन टंकी की। तो धावन टंकी क्या होता है कि जब जो जिन स्थानों पे पाइपलाइन बिछाई जाती है वह लगभग भूमतल से कुछ ही गहराई पे हो, या कह सकते हैं कि ऐसे क्षेत्र में पाइपलाइन बिछाया गया हो जहाँ पे ग्राउंड वाटर लेवल ऊंचा हो, तो ऐसे स्थान पे पाइपलाइन को अधिक गहराई पर नहीं बिछाया जा सकता है। तो जब पाइपलाइन को अधिक गहराई पे नहीं बिछा सकते हैं तो वहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि जो द्रवीय ढाल रेखा होती है, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन होती है, वह उस रेखा पे ना बिछाया जा सके। तो अगर उस रेखा पे नहीं बिछाया जा सकता है तो जो सीवर के अंदर सीवेज का प्रवाह होगा वह कुछ कम हो जाएगा, या कह सकते हैं कि स्वशोधी वेग नहीं बन पाएगा। अगर स्वशोधी वेग नहीं बन पाता है तो इससे क्या होगा कि सीवेज में कुछ ठोस निलंबित कण मिले होते हैं जो कि सीवर के सतह पे आकर के एकत्रित हो जाएंगे और उसको अवरुद्ध कर सकते हैं। तो यह अवरुद्ध ना होने पाए, इसके लिए पाइपलाइन पे कुछ दूरियों पे एक हम धावन टैंक की या धावन टंकी की व्यवस्था कर लेते हैं। अब यह जो धावन टंकी होती है सीवर लाइन में इस प्रकार से व्यवस्थित की जाती है कि यह एक निश्चित समय के बाद पानी को सीवेज के साथ मिला दे, यानी सीवेज की मात्रा को बढ़ा दे। जब सीवेज की मात्रा बढ़ जाएगी उस दौरान सीवेज का वेग स्वशोधी वेग से भी अधिक हो जाएगा। जब यह स्वशोधी वेग से अधिक हो जाएगा तो उस दौरान क्या होगा कि सीवेज में जो निलंबित कण सीवर पाइप के तलों पे बैठे होंगे उनको भी साथ में लेकर के आगे निकल जाएगी। तो इससे क्या होगा कि जो सीवर लाइन बिछाया गया होगा वह सीवर लाइन हमारा अवरुद्ध नहीं होने पाएगा। अब अगर बात किया जाए कि जो यह धावन टंकी है, यह धावन टंकी या flushing tank किस प्रकार से काम करती है, तो यहाँ पे क्या किया गया है, एक प्रवेश पाइप दिखाया गया है जहाँ से पानी या जल की मात्रा इस कक्ष में प्रवेश कराई जाएगी। यहाँ पे एक घंटा लगा दिया गया है या घंटी आकार का बनाया गया है और यहाँ पे ये हमारा ओवरफ्लो पाइप दिखाया गया है और यह हमारा सीवर के साथ ले जा कर के जोड़ दिया जाएगा। यहाँ पे जो कक्ष बनाया गया है उसको ढक्कन से कवर कर दिया गया है। अब होगा क्या कि जब यहाँ से पानी इसमें प्रवेश करेगा तो एक निश्चित तल से अधिक जल की मात्रा इसमें एकत्रित नहीं होने पाएगी। जैसे ही इस तल से इसमें जल की मात्रा बढ़ेगी वह ओवरफ्लो से होते हुए यह बाहर निकल जाएगी। और यहाँ पे देखेंगे तो एक यू ट्यूब लगाया गया है, या इसको कह सकते हैं कि ट्रेप बना दिया गया है यहाँ पे। अब यहाँ पे जो घंटा इस प्रकार से बनाया गया है इस पे कुछ कुछ दूरी पे ऐसे होल किए गए होंगे जिससे कि जल की मात्रा इसमें आ जाए। अब यह कार्य किस प्रकार से करता है कि जब एक बार इसका फ्लशिंग हो जाता है या जल इस कक्ष से बाहर निकल जाती है तो यह कक्ष हमारा पूरा खाली हो जाता है। और यह जो घंटी बनाया गया है इसके अंदर भी जल की मात्रा की उपस्थिति नहीं होती है। तो इसमें किया क्या जाता है कि जब यहाँ से पानी को प्रवेश कराया गया तो यहाँ जो होल किए गए होंगे उस होल से होते हुए इसमें पानी प्रवेश करेगा, यानी जो घंटी हमारा बेल होगा उसके अंदर पानी प्रवेश करेगा। लेकिन इसके अंदर क्या होगा कि कुछ वायु फंसे होंगे और इसमें यहाँ तक जो हमारा ट्यूब डाला गया है इस ट्यूब में यहाँ तक पानी भरा होगा। अब जैसे जैसे इसमें जल का तल बढ़ेगा, इस कक्ष में जल का तल बढ़ेगा, वैसे ही उसी अनुपात में इसके अंदर भी जल प्रवेश करेगा। जब प्रवेश करेगा तो इसमें जो वायु भरा होगा इस घंटी के अंदर वह बाहर नहीं निकल पाएगा, तो यह वायु कंप्रेस होता हुआ जाएगा। यानी जैसे जैसे जल का तल ऊपर की तरफ जाएगा तो इसमें जो वायु भरा होगा वह वायु कंप्रेस होता जाएगा। एक स्थिति ऐसी आएगी कि वायु जो होगा इतना दाब उस वायु का हो जाएगा कि यहाँ ट्यूब में जो जल भरा हुआ है उससे अधिक हो जाएगा, यानी यहाँ का दाब इतना अधिक हो जाएगा कि जो यहाँ पे ट्यूब में जल भरा हुआ है उसको प्रतिस्थापित कर दे या उसके स्थान को परिवर्तित कर देगा। तो जब यहाँ पे दाब अधिक हो जाएगा और यहाँ पे वायु के साथ कुछ जल की मात्रा यहाँ से होते हुए बाहर सीवर लाइन में निकल जाएगी, तो यहाँ पे निर्वात उत्पन्न हो जाएगा। और जैसे ही यहाँ पे निर्वात उत्पन्न होगा तो ये पूरा टैंक का जल इस पाइप से होते हुए सीवर लाइन में चला जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा फ्लशिंग टैंक कार्य करता है। अब इसके बाद हम बात करते हैं संवातन शाफ्ट या स्तंभ की। तो यह जो संवातन शाफ्ट होता है यह सीवर लाइन पे बनाया जाता है। सीवर लाइन जो बिछाई जाती है उसी पे कुछ दूरी पे बना दिया जा सकता है, या कह सकते हैं जहाँ पे इसका दिशा परिवर्तन होता है, यानी जो सीवर लाइन बिछाई गई है जब वह सीधी ना जा करके किसी दिशा में मुड़ती है तो इस मोड़ पे बनाए जाते हैं। साथ ही साथ अगर सीधी लंबाई की बात किया जाए तो सीधी लंबाई में यह 200 से 300 मीटर के अंतराल पे बनाए जाते हैं। अगर इस पाइप की व्यास की बात किया जाए कि जो बेंट पाइप लगाया गया है या गैस की पाइप लगाई गई है या संवातन शाफ्ट जिसको कहा जाता है उसकी व्यास क्या होती है, तो वह व्यास हमारा 10 से लेकर के 30 सेंटीमीटर तक होता है। इतने व्यास का बनाया जाता है। यह हमारा ढलवा लोहे का, ढलवा लोहे का बनाया जाता है और इसकी जो ऊंचाई होती है इतना पर्याप्त रखी जाती है कि यहाँ से जो गैसें आती हैं, यानी जो हमारा सीवर लाइन होता है उस सीवर लाइन में कई प्रकार की गैसें उपस्थित होती हैं। यानी कह सकते हैं जो सीवेज होता है जब उसका अपघटन होता है तो उसमें से बहुत प्रकार की गैसें निकलती हैं, जिसमें कह सकते हैं मीथेन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, एच टू एस हो गया तथा कई विस्फोटक गैसें वहाँ से बाहर निकलती है। तो जब यहाँ पे इसका अपघटन होगा तो ये गैसें बाहर निकलेंगी। अब इसकी ऊंचाई कम से कम 9 मीटर तक या इतना पर्याप्त होना चाहिए कि जब गैसें यहाँ से बाहर निकलें तो वह भूमि सतह पे रहने वाले प्राणियों को प्रभावित ना कर सकें। तो यह इतने पर्याप्त ऊंचाई में बनाया जाता है। और यहाँ पे इसका जो सिरा होता है खुला ना छोड़ करके वहाँ पे एक काउल लगा दिया जाता है और काउल भी इस प्रकार के लगाए जाते हैं कि उसमें छोटे-छोटे होल किए जाते हैं, उससे गैसें वायुमंडल में मिल जाती है। तो इस प्रकार से यह हमारा संवातन शाफ्ट कार्य करता है। अगर यह वीडियो आप सबको अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।